इस Video में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप कैमरा का watermark हटा सकते हो अपने फ़ोन में से, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास सैमसंग गैलेक्सी एस ट्वेंटी का फ़ोन है। तो जब हम लोग यहाँ पे फ़ोटो खींचते हैं तो यहाँ पे कुछ ऐसा लिख के आ जाता है कि गैलेक्सी एस ट्वेंटी एफ ई फाइव जी, ठीक है। ऐसा ही आप देखोगे कि रेडमी, रियलमी या मोटोरोला या फिर कोई भी फ़ोन होगा उसमें शॉर्ट ऑन लिख के यहाँ पे watermark टाइप का बन जाता है, ठीक है। और आपका कई फ़ोन्स में नाम भी लिखा रहता है जो ओनर होते हैं उनका। तो इसे अगर हटाना है तो हम कैसे इसे हटा सकते हैं, तो इसके लिए एक बहुत ही सिंपल ट्रिक है, ठीक है। वो सभी कंपनी के फ़ोन्स में काम करेगी, ठीक है, चाहे वो रियलमी का फ़ोन हो, चाहे वो रेडमी का फ़ोन हो, चाहे वो मोटो का हो, चाहे सैमसंग का फ़ोन हो, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले ऐप ओपन कर लेनी है, ठीक है। ऐप कौन सी, camera app. Camera app open करने के बाद आपको यहाँ पे सेटिंग्स का ऑप्शन मिलता है, ठीक है। कैमरा में हो सकता है अगर आपका कोई अलग ब्रांड का फ़ोन है तो यहाँ पे थ्री डॉट्स दिया हो, उस पर क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग का ऑप्शन मिले, या फिर ऊपर ही जैसे यहाँ सैमसंग में दिया हुआ है ऊपर ही आपको सेटिंग का ऑप्शन मिल जाए। तो सेटिंग का ऑप्शन ढूंढ के आपको सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में आने के बाद कैमरा की watermark का एक ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको चले जाना है, या फिर camera watermark के नाम से ऑप्शन होगा, उस पर आपको चले जाना है। तो यहाँ camera watermark में मैं आ चुका हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो स्विच है ऑन है, ठीक है। तो आपका जो भी सेटिंग में आप जब watermark में आओगे तो टर्न ऑन लिखा होगा, तो आपको क्या करना है, इसे ऑफ कर देना है, ठीक है। आपको सिंपली इसे ऑफ कर देना है। उसके बाद आपको आ जाना है बैक। अब बैक आने के बाद हम क्या करेंगे, हम दोबारा से पिक्चर क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पे मैंने दोबारा से एक पिक्चर क्लिक की है और ये पिक्चर आप देख सकते हो कि अब हमारा जो कैमरा का watermark पहले आ रहा था वो कैमरा का watermark अब नहीं देखने के लिए हमको मिल रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब हमारा कैमरा का जो watermark था वो परमानेंटली remove हो चुका है। तो इस तरीके से आप कैमरा का जो watermark होता है लिखा हुआ आता है वो आप remove कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ आपको आज की Video पसंद आई होगी। Thank you so much.